आज हम अमेटी विधान सभा के अंतरगत जिदाहां बढ़ गाओं में बैठे हैं इनसे जानते हैं दीपक्षिन हैं इनसे जानते हैं सुनाग बारे में क्या माहोच चलगा है कि माहोल की विशे में तो क्या चर्चा करें इस समय जो अमेटी लोक्तवाद केत्र है इसमें माहोल तो कॉंग्रेस का मद्बूर दीख रहा है कि इन्टी रानी थोड़ी कंजोर पर रही है कूंकि कार्यकर्ता कि प्री चुनाओ की तरह जोश में नहीं अभी तो कांग्रेस का कि पता ही नहीं कुला है यहां पर कि कौन लड़ेगा या नहीं लड़ेगा पता खुलना खुलना अलग विशे हो गया है देखे यह तो प्रयास लगाये जा रहे हैं कि राहूल आएंगे आप पर दोनों में नहीं है गांधी परिवार से चाहिजू उत्रेगा तो चुनाओ लगादा फब्लिक आहीं थी नामांकर में पाड़ी अना को बहुत बड़ी बात नहीं है और नेतां के जो सभाएं होती है इन में पड़ी का था फुर्च करता हो गए कुछ डो चार लोग सबहा से और बुला लिए कारे करता हो तो जंशालाप को जो दिखाया जाता है मीड मुख मंत्री मद्ध प्रदेश के मोहन यादो जी आये उनका क्या प्रभाव पड़ेगा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा इनको कोई प्रभाव पड़ेगा यादो समाझ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह चुनाव जात किसे हट करके हो चुका है जो सोशन भाजपा सरकार में हुआ है जो स्मिती रानी ने काम किये हैं कहीं दिखाई ही नहीं देती तो यह प्रभाव किसी का कोई पड़ेगा नहीं चुनाव एक तरपा हो बहुत सादर्थी बात है आप इस रोड़ पे चले जाए आप पूरा अंगहों हो चाड़ के गड़े हैं कि अपको पता नहीं चले आपप अमेठी से किठावर रोड आ जाईए शिला नयास हो गया जहा तक हमारी जानकारी साथ टेंडर भी नहीं हुआ होगा पर सिला नयास पहले उन्होंने शिलानास कर दिया तो बना है तो पात साल बैटी है तो बन गया तो कौन सा बड़ा काम कर दिया आप सांसद हैं 20 लाख लोगों के 20 लाख वोटर के अब मजाग चल रहा है आप क्या समझ रहे हैं कि आप आएंगे दो चार घरों में जाएंगी दो चार जो मुख्षें के कारेकरता है उनसे मिलेंगी तो यह लोग सबाव होता है क्या यह कोई तरीका नहीं है इन्होंने आप दस साल कि नियुक्त दस जो कॉन्त की वह लुए नो ने को गतम किया इनके अंदर खुद हुनर नहीं है । तीक है घड़ावर नेता होंगी भाचपा की और उसे फार्टी के लिए जनता के लिए को हैं मालीज़े यहां से अगर कोई परत्याथी और अभी नहीं आया इससे क्या मतलब है अभी तो तीन दिन बचा है नामांगन की दो दिन तो बहुत होता है नामांगन दायर करने के लिए उसमें कुंसी बड़ी बात है लास्ट मुव्मेंट भी कोई तुट्टाशी आजाएगा और उसमांगन चुना फिर एक तरफा होगा मैं आपको बता रहा हूंगे आखरी मुव्मेंट पे अगर कॉंग्रेस से पर्चा गानी परिवार्दी को बढ़ देता है तो चुनाव एक तरफा हो जाएगा ना इनके क परिश्य को आप गुलाम बनाने का प्रयास कर रहे हैं अपाहिज बना रहे हैं अब अनाज दे करके वोट लेना चाहरे हैं तो बेफू बनाने की तरीके हैं चलेगा नहीं बार और यही हाल लगबल लगब आप पूरी यूभी में देख लिए चार सो पार अब तो बोल भी लोट पार कर जाएंगे और इससे ज्यादा कुछ हो नहीं रहे हैं कि लोग सभाओं चार छे लोग सभाओं से पुब्लिक लाकर गया विर दिखा देंगी तो सब जनते हैं कोई नया खेल नहीं है राजमी ठीगा और तुरा ना खेल है कि आप कांग्रेश की बात कर रहे हैं ना तुनका कुनाव कहीं दिख रहे हैं आप तेरे को जीतेंगे ऐसे सवाल आपने बहुत ही अच्छा किया है देखिए जहां तक चुलाओं के प्रचार का है तो अमेथी जो लोग सभा है यह एक बेटन टाइप का है तो यहां कारे करता प्रयोगतार ऐसे भी नहीं होता है जाहुल जी या प्रेंका जी जो भी रखते हैं यह अपने नाप पर जीते हैं और उस्तेनी सीट होने की वह ज़यते और जंता की बीच में अक्तर आते जाते रहते इसके लिए कारे करता हो कोई योगदान कभी रहा हैं कारे करता जो पंग्रेस के हैं एकाद दो को दीए जनता कर देए जो समझ रही है कि आप उनके बच्चों को दाउं को लगा रहे हैं प्रचार जंता करता हो तो यह तो अब यदि आपने ये बोला कि रावगांधी पराबराबर आते हैं तो हमारे चयार लगबग श्य महीनें से तो नहीं दिखाई दिए कि अब कुछ दिन पहले आए हुए थी कि मिती रानी जो एक लोग सभा देखती है यहां चो असांसद है तब तो वह नहीं पारिंगे आप साल में रेकॉर्ड निकालेंगे तो शायद तीस दिन आहीं होगी पुरा रेकॉर्ड आप निकाल लीजेगा तीस दिन भी नहीं होगा उनका पूरा पूरा ठीक है और राहुल गांदी जो 535 लोग सभा देख रहे हैं आप उनसे उनका कैसे तुलना करेंगे उसके बावजूत इतना ब्यस्त पूरा इंडिया देखने के बावजूस ब्यस्त होने के और समय निकालते हैं मेटे के लिए बहुत बड़ी बात आप दोनों की तुलना ही नहीं करते हैं और आपके इसाफत क्या होगा कॉंग्रेस मेरे इसाफते कॉंग्रेस जीत जाएगी तुकि भाजपा में कोई रणनीती दिख नहीं है यह लोग भले अपने मुझ से बोल रहे हैं हम इतना वोट पाएंगे यह करेंगे उन करेंगे ना कार्यकरताओं में जो शे और जो इनके रणनीती कार है वो खुद बैटे हुए उनको खुद अंदर अंदर पसाए कि उनकी नहीं जीतेंगे नहीं बले प्रयास करना है और उस दिशा में सब्सक्राइब तो इस दिशा निवकरत नहीं हमको बैटिकत नहीं डिकता है रहे बास नहीं समझना चाहिए कोन बाएंगे कि रिख्ञार कारी की दुनिया नहीं यह आप आए हैं 4-5 टेक लेंगे री टेक होगा और आप एकदम पर्फेक्ट दिखेंगी आपको जनता ने पाट साल पूरा दिया आप उसमें टेक करें लेकिन अब जनता समझ चुकी है आप एक एक अपनेता या किसी के मददगार या जनता के प्रत्नीत बनने के आपकी हैसियत नहीं तो इस बार आपको रीटेक नहीं मिले सिस्टम बना रखता है इन लोगों ने उसी सिस्टम से लोग चल रहे हैं और कोई नया स्टेटिजी नहीं है कुछ नहीं है कुछ होगा नहीं इस वाई एक शलिया जाए